तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। मोबाइल स्क्रीन पे आने के बाद जैसा कि मैंने आपने शुरू में ही आपको बता दिया है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं Times Now, Times Now news dot com इस वेबसाइट के जरिए ये एक छोटी सी आर्टिकल निकल के आई है और इस आर्टिकल में बताया जा रहा है फ्रेंड्स कि जो आप सी या आप सीटेट किए हो, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे अगर आप सी टेट, जी फ्रेंड्स सी टेट किए हो या आप टीईटी यानी टेट किए हैं, एग्जाम क्वालिफाई कर दिए हैं और इसकी जो सर्टिफिकेट की वैलिडेशन होता था पहले सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे फ्रेंड्स सात साल के लिए होता था, यानी जिस दिन से आपका सर्टिफिकेट इश्यू हो जाता था उससे सात साल के अंदर सात साल तक वैलिडिटी रहता था, उसके बाद इसकी वैलिडिटी समाप्त हो जाती थी और आप टीचर वैकेंसी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते थे। लेकिन एनसीटी ने यहाँ पे एक बहुत बड़ी बात कर दी है, यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं सी, यहाँ पे, यहाँ पे हम बैक आ जा रहे हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिएगा friends, C T, C TET and TET, यहाँ पे CTET and TET 2020 NCT extend teacher eligibility test, यहाँ पे आप देख सकते हैं वैलिडिटी फॉर लाइफ टाइम। यहाँ पे आपकी जो वैलिडिटी है वो आपको लाइफ टाइम के लिए एक्सटेंड कर दी गई है। अब हम आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स, कर दी गई है, इसके बारे में अभी चर्चा किया जा रहा है। यहाँ पे सबसे पहले एक नज़र आप डाल दीजिएगा friends, C CTET and TET exam certificate validation has been extended for life time. Candidate who qualify the exam can apply for teachers recruitment all through their life, यानी यानी जीवन भर आपका जो लाइफ टाइम है वो वैलिडेट कर दिया गया है, यानी बढ़ा दिया गया है। अगर आप एक बार सी टेट हो या टेट एग्जाम अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको दोबारा टेट या सी टेट एग्जाम क्वालिफाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आइए जानते हैं पूरा न्यूज और इसको फ़ायदा किसको होना होगा और कब से इसके नियम आएंगे, यही हम आपको इस वीडियो में देखिए फ्रेंड्स बताएंगे। यहाँ पे आप देखिए friends, National Counselling for Teacher Education NCT extend CTET and TET certificate validity for a life time now. देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको दिक्कत आ रही है तो मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। आप क्या कीजिएगा, इस पूरे को सिलेक्ट कर लीजिएगा। सिलेक्ट करने के बाद अगर आपको इंग्लिश में दिक्कत आ रही है तो जैसे सिलेक्ट कीजिएगा आपको यहाँ पे ओपन हो जाएगा ट्रांसलेट का ऑप्शन। ट्रांसलेट पे आप क्लिक कीजिएगा तो आपका जो होगा इंग्लिश टू हिंदी कन्वर्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, National counselling for teacher education NCT ने अब जीवन भर के लिए CTET and TET सर्टिफिकेट की वैधता बढ़ा दी है। इस कदम के साथ वे उम्मीदवार जिन्होंने सीटेट और टेट परीक्षा उत्तीर्ण की है कभी भी, ठीक है फ्रेंड्स, वे अपने पूरे जीवन काल में शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। एक बहुत बड़ी न्यूज निकल के सामने आ रही है। पहले इन प्रमाण पत्रों की वैधता यहाँ पे जारी होने के तिथि से सात साल तक ही थी, लेकिन इसको एक्सटेंड करके आपको लाइफ टाइम कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं न्यूज में, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यह decision decision the decision to extend the validity was taken during the fifteenth meeting of the NCT general body that who held on September. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पच्चीसवीं मीटिंग थी इसको भी हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, कॉपी कर लेते हैं और कॉपी कर, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे इसको भी हम क्या करते हैं, कॉपी करने के बाद यहाँ पे जैसे इसको भी हम ट्रांसलेट करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वैधता का विस्तार, यहाँ पे फ्रेंड्स वैधता का विस्तार करने का निर्णय एनसीटी की जनरल बॉडी की पच्चीसवीं बैठक के दौरान लिया गया था, जो उनतीस सितंबर को आयोजित की गई थी। बैठक में आयोजन आयोजक द्वारा कई मुद्दों पर चर्चा की गई थी, यह जिसमें से जो यह मुद्दा थी यानी वैलिडेशन आपको बढ़ाने के लाइफ टाइम, ये एक विषय प्रमुख था। तो फ्रेंड्स ये रहा आज का छोटा सा अपडेट। अगर अपडेट अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ताकि इसी तरह आपके छोटे से छोटे और बड़े से बड़े हर एक अपडेट आपको मिलता रहे समय समय पे, फास्ट एंड फ्री। बाकी न्यूज फ्रेंड्स आप खुद से ही रीड कर सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आके आप पूरा डिटेल्स पढ़ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि हम नहीं चाहते आपका समय समय जो है व्यर्थ हो, मात्र आपको दो से तीन मिनट में आपको पूरा न्यूज मिल जाता है।